सोशल मीडिया सेंसेशन उर्फी जावेद आय दिन अपने अत्रंगी फैशन सेंस को लेकर सुर्खियों में च्छाई रहती हैं उन्हें हर बार अपने कपडों को लेकर ट्रोलिंग का सामना करना पड़ता है यहां तक कि कई बार तो उर्फी अपनी रिवेलिंग कपडों की वजह से विवादों में भी फस जाती हैं अब इसी कड़ी में एक बार फिर उर्फी अपने फैशन को लेकर मुश्किलों में फस गई हैं दरसल सोशल मीडिया इंफ्लूएंजर फैशन अंसारी ने उर्फी के खिलाफ लीगल नोटस भिजवा दिया है इस बात की जानकारी उन्होंने खुद दी है उर्फी जावेद और फैशन अंसारी के बीच का विवाद काफी पहले से चल रहा है दोनों एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी करते रहते हैं हालकि अब दोनों के बीच का ये विवाद कोट तक पहुँच गया है दरसल फैशन अंसारी ने उर्फी के खिलाफ लीगल नोटस भिजवा दिया है फैशन अंसारी ने उर्फी पर आरोप लगाया है कि वे भड़कीले कपड़े पहन कर मोहल खराब करती है फैशन ने कहा उर्फी जावेद को अगर मुंबई में रहना है तो उन्हें अपनी हद और हालात बदलने होंगी वना उन्हें यहां रहने नहीं देंगे फैशन अंसारी ने कहा कि उर्फी जावेद इसलाम को बरबाद कर रही है हाल ही में मीडिया से बात करते हुए फैशन अंसारी ने कहा उर्फी जावेद के साथ मेरी लड़ाई बहुत पहले से चल रही है मैं कई मजदों और कब्रिस्तान में लेटर दे चुका हूँ, दिली और मुंबई में भी लेटर दे चुका हूँ, उर्फी के खिलाफ अब लीगल एक्शन हो रहा है, मैं उसे कोट में घसीट रहा हूँ आपको बता दे कि उर्फी और फैजान का विवाद कुछ पहले भी सुर्ख्यों में चाया हुआ था, जब फैजान ने उर्फी के खिलाफ फत्वा जारी करवाने की बात कही थी, उन्होंने कई मौलानाओं से उर्फी की शिकायत भी कर दी थी और जल्द ही उनके खिलाफ फत् जैन की रिपोर्ट